तो दोस्तों, हाल ही में project 75i submarine को लेके कई सारे खबर आए, जिनमें जर्मन कंपनी के इस प्रोजेक्ट से अपने आप को बाहर निकालने से शुरू करके साउथ कोरियन कंपनी के सबमरीन प्रोजेक्ट का एकमात्र दावेदार रूप में आगे आना तक शामिल है। और दोस्तों, इस बीच में आप लोगों के मन में project 75i को लेके कई सारे सवाल हो सकता है। खास करके आप सब लोगों के मन में जो सबसे बड़ा सवाल आ रहा होगा, वो इस सबमरीन के भविष्य को लेके ही हो रहा होगा कि क्या भारत अब इस प्रोजेक्ट को भी कैंसिल करेगा या इस प्रोजेक्ट को इसी तरीके से ही आगे बढ़ाएगा। और साथ में आप लोगों को ये भी जानने का आवश्यकता है कि project 75i को लेके बीते कुछ हफ्तों में क्या क्या हुआ। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को project 75i को लेके हाल ही के कुछ दिनों में हुए घटनाओं के बारे में बताऊंगा और साथ में project 75i के हर एक अपडेट दूंगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, project 75i मतलब indian navy के नेक्स्ट जनरेशन के छह कन्वेंशनल सबमरीन के प्रोजेक्ट एक बहुत ही लंबा इंतजार किए जाने वाला प्रोजेक्ट है। और दोस्तों, जहां पे एक बहुत इंतजार के बाद इसे लेके थोड़ा बहुत आशाएं आगे आया था, तो वहीं पे और एक बार इसके ग्राउंडेड होने का संभावनाएं बढ़ते जा रहा है। ये संभावनाएं तब बढ़ गया जब इस प्रोजेक्ट में शामिल एक महत्वपूर्ण कंपनी अपने आप को प्रोजेक्ट से बाहर निकालने का इरादा जताया। दोस्तों, कुछ हफ्ते पहले ही मतलब जुलाई महीने में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा project 75i को लेकर रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी किया गया था। असल में इस RfP के तहत छह कन्वेंशनल diesel-electric submarine मतलब SSK को Make in India initiative के तहत फॉरेन कंपनियों के collaboration में निर्माण किया जाना है। दोस्तों, हाल ही में इस प्रोजेक्ट में शामिल एक महत्वपूर्ण कंपनी मतलब German based ThyssenKrupp marine system के द्वारा गवर्नमेंट को एक चिट्ठी भेजते हुए प्रोजेक्ट से अपने आप को विड्रॉल करने के लिए तीन प्रमुख कारण का हवाला दिया गया। बेसिकली Germany के इस कंपनी के द्वारा indian navy को type 218 Invincible class submarine का ऑफर किया गया था। और दोस्तों, हाल ही में फाइनेंशियल एक्सप्रेस के एक रिपोर्ट में इन तीनों महत्वपूर्ण कारणों के खुलासा भी किया गया, जिनमें से जो पहला और सबसे महत्वपूर्ण कारण है वो है रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल में फ्लेक्सिबिलिटी का कम होना। फाइनेंशियल एक्सप्रेस के रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी के द्वारा ये भी बताया गया है कि रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल में जो शर्त है वो काफी कठोर भी है। इवन ये भी जानकारी दिया गया है कि ये इतने बड़े प्रोजेक्ट के लिए रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल में रिस्पॉन्स टाइम काफी कम दिया गया है और कंपनी के मुताबिक रिस्पॉन्स टाइम करीबन 12 से 15 महीना है। दोस्तों, कंपनी की तरफ से ये भी बताया गया है कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा जुलाई महीने में अप्रूवल देने के बाद जुलाई 10 2021 के दिन project 75i को लेके रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी किया गया और रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के तहत इस साल के नवंबर महीने से ही इसे लेके रिस्पॉन्स किया जा सकता है। और कंपनी का ये भी कहना है कि रिस्पॉन्स से पहले हर एक फैक्टर को कंसिडर करना आवश्यक है और इससे वजह से हर तरीके के फैक्टर को परखने के साथ एक नीतिबद्ध तरीके से रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के रिस्पॉन्स देना एक टाइम टेकिंग मैनर है। दोस्तों, ThyssenKrupp मरीन सिस्टम को प्रोजेक्ट से अपने आप को बाहर करने के पीछे और एक जो महत्वपूर्ण कारण है वो है लाइबिलिटी कॉस्ट, मतलब इसके दायित्व। रिपोर्टों के मुताबिक कंपनी को मतलब ThyssenKrupp Marine Systems को अगर इस प्रोजेक्ट के तहत चुना जाता है तो कंपनी को प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाए जाने वाले हर एक सबमरीन के ज़िम्मेदारी उठाना पड़ेगा, जो कि भारत में गवर्नमेंट द्वारा आइडेंटिफाई किया हुआ शिपयार्ड में निर्माण होगा। और अगर भविष्य में कुछ गड़बड़ होता है तो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर मतलब ThyssenKrupp Marine Systems को ही इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाना पड़ेगा। दोस्तों, इस वजह से कंपनी की तरफ़ से बताया जा रहा है कि ये नेक्स्ट तीस साल के लिए कंपनी के लिए एक लाइबिलिटी कॉस्ट बन सकता है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि गवर्नमेंट के द्वारा अब तक भारत में दो शिपयार्डों को चुना गया है, जिनमें एक है private own L N T company और दूसरा है government own Mazagon dockyard limited. और रिपोर्टों के मुताबिक शायद ये दोनों कंपनी के द्वारा ही मिलके छह सबमरीनों का निर्माण मतलब शायद तीन तीन सबमरीन दोनों कंपनी के द्वारा निर्माण किया जाए। और दोस्तों ThyssenKrupp Marine Systems के तरफ़ से तीसरा महत्वपूर्ण कारण के रूप में ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी का ज़िक्र किया गया। ThyssenKrupp Marine Systems के मुताबिक रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल में यह स्पेसिफाइड नहीं किया गया है कि कितना हद तक ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी का आवश्यकता है। इवन कंपनी का यह भी कहना है कि रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल में ये नहीं बताया गया है कि कितना टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करना आवश्यक होगा। ThyssenKrupp Marine Systems के मुताबिक गवर्नमेंट की तरफ़ से जो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी किया गया है उसमें ये तो बताया गया है कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर को बड़े हद तक ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी करना पड़ेगा ताकि भविष्य में इस ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी के तहत इंडिजीनियस सबमरीनों के डिज़ाइन और डेवलपमेंट किया जा सके। जबकि कंपनी का यह भी कहना है कि यहाँ पे लोएस्ट बिडर को भी कंसिडर किया जाएगा। मतलब टोटल जिन कंपनियों को ओईएम के तहत चुना जा सकता है, उनमें जिस कंपनी के द्वारा सबसे कम मूल्य में सबमरीनों को भारत को देने का बात कहा जाएगा, उसे ही एज ए विनर चुना जाएगा। और इस वजह से कंपनी का यह भी कहना है कि ये ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जैसे मुद्दे के ऊपर भी असर डाल सकता है। और दोस्तों लास्ट पॉइंट से तो मुझे एटलीस्ट ये समझ में आ गया है कि गवर्नमेंट के द्वारा असल में उसी कंपनी को मौका दिया जाएगा जो सर्वाधिक ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी के साथ सबसे कम कीमत में भारत में इन सबमरीनों को निर्माण करने में इच्छुक होगा। पर यहाँ पे ThyssenKrupp Marine Systems के द्वारा दिया गया बयान से ये भी साफ़ हो रहा है कि कंपनी ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी करना चाहता है, लेकिन वो भी अधिक कीमत में और अगर इसका कीमत कम होता है तो कंपनी ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी करना नहीं चाहेगा। और शायद इसी वजह से ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी को लेके कंपनी इतना क्लियर नहीं है। और दोस्तों, मुझे एटलीस्ट तीनों कारणों में से ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी को लेके ही ThyssenKrupp Marine Systems का सबसे अधिक ऑब्जेक्शन लग रहा है। इवन दोस्तों ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी किसी भी देश के लिए एक बहुत बड़ा मुश्किल होता है और खास करके जब खरीदने वाला इंडिया हो, क्योंकि इंडिया को पूरा दुनिया के द्वारा एक बड़े मार्केट के रूप में देखा जा रहा है। ऐसे में ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी क्लॉज को शामिल करने के साथ साथ इंडिया द्वारा ये सिद्ध कर दिया गया है कि भविष्य में भारत अपने देश में ही सबमरीनों का निर्माण करेगा।
ऐसे में इन कंपनियों के हाथ से भविष्य के कॉन्ट्रैक्ट भी जाने लगा है और ऐसे में कंपनी ये नहीं चाहेगा कि भारत को टेक्नोलॉजी मिले और अगर भारत को यह मिलता है तो कंपनी ये भी चाहेगा कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के तहत कंपनी के पास इतना हक हो कि भविष्य में कई सालों तक कंपनी इस टेक्नोलॉजी के बदौलत भारत से एक बड़ा अमाउंट वसूल कर सके। अब दोस्तों, और एक बड़ा सवाल यह है कि Germany के कंपनी के द्वारा प्रोजेक्ट से अपने आप को बाहर करने के बाद ये प्रोजेक्ट के ऊपर क्या असर डालेगा। दोस्तों, अब माना जा रहा है कि Germany के ThyssenKrupp Marine Systems का बाहर निकल जाने के बाद ये एक बहुत बड़ा असर डाल सकता है। इवन असर इतना हद तक हो सकता है कि ये जो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल है, ये स्क्रैप भी हो सकता है। खास करके तब जब भारत के द्वारा Submarine में fuel cell based air independent propulsion system लगाने का बात कहा गया। दोस्तों, कुछ महीने पहले जब भारत के द्वारा जानकारी दिया गया कि इस Submarine में ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर का ही एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों को लगाया जाएगा, तब से ही आशंका लगाया जा रहा था कि इस प्रोजेक्ट में जो पाँच कंपनी है, इनमें से एटलीस्ट तीन कंपनी डायरेक्टली इस कंडीशन के वजह से बाहर निकल जाएगा। और इसके बाद Germany के ThyssenKrupp Marine Systems के अलावा साउथ कोरिया के Daewoo ship building and marine engineering ही इस प्रोजेक्ट में एकमात्र दो दावेदार रहेगा। ऐसे में अगर ThyssenKrupp Marine Systems project से अपने आप को बाहर करता है तो यहाँ पे एक ही कंपनी बच जाएगा। और दोस्तों, ऐसे में रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल का कोई वैल्यू नहीं रहता है और और दोस्तों शायद इस वजह से ये टेंडर भी स्क्रैप हो जाए। और दोस्तों, अगर एक बार ये रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल स्क्रैप होता है तो शायद गवर्नमेंट के द्वारा और एक बार नए कंडीशनों के साथ और नए रिक्वायरमेंटों के साथ रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल को जारी किया जाए। दोस्तों, एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम का बात जब उठ रहा है और इसके वजह से जब अगर इतना बड़ा इशू आ रहा है तो एक सवाल आप लोगों के मन में यह भी उठ सकता है कि डीआरडीओ के द्वारा जो एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम का निर्माण किया जा रहा था, उसका असल में क्या हुआ और ये एआईपी इतना महत्वपूर्ण क्यों है? दोस्तों, फ़िलहाल defence research and development organisation भी एक एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम का निर्माण कर रहा है, जो फ़िलहाल अंडर ट्रायल है। पर इसे इस प्रोजेक्ट से इसलिए बाहर रखा गया है क्योंकि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि भारत जिस समय तक इन सबमरीनों को अपने बेड़े में शामिल करने का इरादा बना रहा है, शायद उस समय तक ये एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम अपना ट्रायल को संपूर्ण ना कर पाए। और अगर इसे प्रोजेक्ट में रखा जाता है तो ये भविष्य में प्रोजेक्ट को और डिले कर सकता है और इस वजह से डीआरडीओ के एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों को इस प्रोजेक्ट से बाहर रखा गया। और दोस्तों, ये भी एक कारण है जिस वजह से बाकी तीन देशों के द्वारा निर्माण किया हुआ एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों के ऊपर भी भरोसा नहीं जताया गया, क्योंकि उन देशों के एआईपी सिस्टम भी अंडर डेवलपमेंट या अंडर ट्रायल है। ऐसे में अगर उन देशों को मौका दिया जाता है तो फिर डीआरडीओ के एआईपी सिस्टम को क्यों मौका ना दिया जाए? दोस्तों, फ़िलहाल चाइनीज़ नेवी की इंडियन ओशन के अंदर प्रेजेंस के बाद इंडिया के द्वारा अपने अंडर वाटर कैपेसिटी को जल्द से जल्द मज़बूत करना है। ऐसे में भारत project 75i के साथ कोई ऐसा रिस्क नहीं लेना चाहता है या फिर किसी भी देश के एआईपी सिस्टमों के लिए इस प्रोजेक्ट को डिले नहीं करना चाहता। इस वजह से इंडिया द्वारा फ़िलहाल उन्हीं एआईपी सिस्टमों के ऊपर फोकस किया गया था जो ऑलरेडी टेस्टेड है और जो ऑलरेडी सबमरीनों में लग चुका है। दोस्तों, एक एआईपी सिस्टम इसीलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये किसी भी नया जनरेशन के सबमरीनों को लंबे समय तक पानी में रहने में मदद करता है। बिना एआईपी सिस्टम वाले Submarine कुछ समय के बाद बार बार पानी के सतह पे आता है ताकि एटमोस्फियर में प्रेजेंट हवा का इस्तेमाल करते हुए वो जनरेटरों को रन कर सके और उससे बैटरीज को चार्ज कर सके ताकि फिर से एक बार पानी के नीचे जा सके। जबकि एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम से लैस Submarine अपने बैटरीज को चार्ज करने के लिए बार बार ऊपर नहीं आता, बल्कि ये बिना हवा के रन हो सकता है और बैटरीज को चार्ज कर सकता है, जिससे Submarine बिना सतह पे आके हफ़्ते हफ़्ते भर पानी के नीचे रह सकता है। फ़िलहाल दोस्तों, अगर देखा जाए तो ThyssenKrupp Marine Systems के तरफ़ से जारी किया गया इस लेटर के बाद गवर्नमेंट की तरफ़ से अब तक इसे लेके कोई भी बड़ा खुलासा नहीं किया गया और ना ही प्रोजेक्ट के स्क्रैप को लेकर कोई जानकारी दिया गया। फ़िलहाल देखना यह भी है कि गवर्नमेंट की तरफ़ से क्या डिसीज़न लिया जाता है और इस प्रोजेक्ट में शामिल बाकी कंपनियों की तरफ़ से क्या स्टेप उठाया जाता है। तो दोस्तों, यह था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।